पतंजलि योगपीठ हरिद्वार के सौजन्य से करनाल के गांव शेरगढ़ टापू में जड़ी बूटी दिवस मनाते हुए सरकारी स्कूल व चौपाल में औषधीय पौधे लगाए गए। यह दिवस आयुर्वेद धनवंतरी बालकृष्ण के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में पूरे देश में मनाया गया है। इस बारे में जानकारी देते हुए योगाचार्य मुकेश शर्मा ने बताया कि प्राकृतिक शुद्धि के लिए पौधारोपण करना जरूरी है। उन्होंने कहा कि आज इसी मुहिम में पूरे देश में गिलोय के पौधे लगाए जा रहे हैं। यह मुहिम पंद्रह दिन तक चलेगी। उन्होंने कहा कि गिलोय को राष्ट्रीय औषधि घोषित किया गया है। गिलोय के सेवन से कई बीमारियों से बचाव किया जा सकता है। मुकेश शर्मा ने कहा कि हमें अपने जन्म दिवस या फिर किसी भी खुशी के मौके पर पौधारोपण करने का संकल्प लेना चाहिए। इन पौधों को लगाने का उद्देश्य वातावरण ही शुद्धि करना है। यदि वातावरण शुद्ध होगा तो हम कई प्रकार के रोगों से बचाव कर सकेंगे। उन्होंने कहा कि केवल आयुर्वेद में पतंजलि योगपीठ द्वारा कोरोनिल नाम से जो दवा बनाई गई है, उसके सेवन से हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। समाज सेवी संजीव शर्मा ने कहा कि प्रकृतिक हमारा जीवन है, सारा विश्व इसी पर टिका हुआ है। उन्होंने कहा कि वातावरण को शुद्ध व स्वच्छ रखना हमारा दायित्व है। उन्होंने कहा कि गिलोय एक ऐसी औषधि है जिसके सेवन से रोग दूर होते हैं और इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। इंद्री से Samachar Express की रिपोर्ट।
आज पतंजलि योगपीठ हरिद्वार के तत्वाधान में आयुर्वेद धन्वंतरी बालकृष्ण जी महाराज के जन्मदिवस के उपलक्ष्य में संपूर्ण भारत में आज जड़ी बूटी दिवस मनाया जा रहा है। आपको विदित ही है कि जैसे कोरोना नामक ये महामारी चली हुई है तो इस महामारी में प्राकृतिक शुद्धि का बड़ा महत्व है और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो औषधि है वो गिलोय को राष्ट्रीय औषधि घोषित किया गया है। अकेली जो गिलोय है वो ही सौ प्रकार के रोगों का निवारण कर देती है, सौ प्रकार के रोगों का शमन और दमन कर देती है। तो इस उद्देश्य को ही आधार मानते हुए हमने एक अभियान चलाया, जिसके अंतर्गत हमारे पास लगभग सौ पौधे आए थे और उनके साथ ही हमने गिलोय का भी रोपण किया। ये करनाल ज़िले का ग्राम टापू, यहाँ पर हमने विद्यालय में और चौपाल परिसर में हमने लगभग सौ पौधे लगाने का लक्ष्य किया है। वो कुछ उसमें से लगा दिए गए हैं और ये निरंतर प्रक्रिया 10-15 दिन तक कंटिन्यू चलती रहेगी। तो मेरा जो मेन कहने का उद्देश्य ये है कि अगर कोई जन्मदिवस होता है या कोई और प्रोग्राम होता है घर में, हम और बाहरी आडंबरों से तटस्थ होते हुए, उनका खंडन करते हुए हम एक संकल्प लें कि एक पौधा ज़रूर लगाएं। जैसे नीम हो गया, त्रिवेणी लगा दें, बरगद लगा दें, पीपल लगा दें, ये सारी औषधीय पौधे हैं। इनसे जो वातावरण है वो बहुत अच्छी प्रकार से शुद्ध होता है।
पौधे आए थे बीजेपी की ओर से, क्योंकि मैं भी उसमें एक छोटा कार्यकर्ता हूँ, तो हमने सारों को संगठित होकर के ये विशेष अभियान चलाया और इनको भी अपने जो है मुकेश जी को भी निमंत्रण दिया, भाई आप भी आओ और इस उद्देश्य को सफल करें, क्योंकि प्रकृति से हमको, प्रकृति हमारा जीवन है, प्रकृति के ऊपर ही सारा विश्व टिका हुआ है। जब ये स्वच्छ होगी तो हमारी देह भी स्वच्छ होगी और तो ऐसे इस वातावरण को हमारा स्वच्छ रखना एक जीवन का दायित्व है। तो इसलिए हमने इस उद्देश्य को पूर्ण किया और ये जो पौधारोपण का कार्य है और आज विशेषकर हमारा एक अपनी एक फर्म भी है एम एस ग्रुप, जिसमें हम ये गिलोय बेल जो है इसका रॉ मटेरियल फैक्ट्रियों को देते हैं। तो इस ये विशेष औषधि है और इसका संसार के अंदर बड़ा अच्छा जो शरीरों के रोग और जितने भी कष्ट हैं उनका निवारण के लिए एक इम्यूनिटी पावर बढ़ाने में बहुत अच्छा अपना प्रयास करती रहती है। एक एक ऐसी औषधि है, इसको सर्वौषधि के रूप में भी आज संसार में मान्यता दी गई है। तो इसलिए हमने विशेषकर ग्लोबेल जो है ग्लो ग्लोए, इसका भी हमने अनेक स्थानों पर लगाया है, क्योंकि इसकी जो है कमी ना रहे और ये लोगों को विशेष मात्रा में प्राप्त रहे।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.